हम लोग मालूनत में हैं ठीक है आज जो आ गए हम यहां रोमानिया में और जो यह लोग हमारे साथ काम कर रहें मतलब यह लोग तो हमारी फेसिलिटी में सब चीज प्रवाइड कर दें हमें कैसा लग रहा है कई इंगेंस है जिनको इन से थोड़ा कम मिला होगा कई है इन से ज्यादा मिला होगा जितना कुछ कर पाद है इंगें गवर्मेंट पहले जिस सिर्थी में थे हम लोग वहां पे हमने बहुत बोल लेकिन यह चीज देखो एप्रोच वह कहां कहां तक दे भी है अंगरी में आप जो लोग है वो लोग रोड़ पही है सेल्टर सारे भर गई क्या कर सकते हैं लोग जादा है सेल्टर तो इसलिए तो यह जितने भी गद्दे टेंट देखा ही होगा तुमने फेस्बुक वेड लोग और आज की डेट में दनीपुरो के सारे स्टुएंट सेफली दनीपुरो छोड़ चुक है पहली बात तो यह और जो खारकी में बचे हुए उनको भी टाइम दे दिया गया साड़े नौव बज़े तक का छोड़ने का लेकिन पहली बात जो फसे हुए उक्रेन में उन पहले इंडिया चले गए वो लोग अपने आपको ज्यादा समझदार समय लेकिन हम लोग जानते हैं क्या है हम लोग कैसे इस पैंड किये दो चार दिन कैसे रहें कैसे नहीं रहें तो जो फैसलिटी दी जा रही है वो सारी इंडियन गवर्ण्मेंट के तरफ से है तो उनको बिग सेलुट है बिग थैंक्यू है सबको इंडिया जाकर ना तुम्हें किसी गवर्ण्मेंट को गलत बताना है सब अपने हिसाब से काम करते हैं ना रोमानिया ना इंडिया ना रसिया किसी के बारे में कुछ खिलाप बोलना नहीं क्यों क्योंकि तुम नहीं जानते क्या चल रहा है क्या नहीं ठीक है तो हमें मतलब है इंडिया गवर्ण्मेंट से वह फैसिलिटी दे रही है अपने इसाब से जहां तक वह दे सकती है अभी यह दो दिन पहले हम लोग आते हैं तो हम लोग बॉर्डर की लाइन में ही खड़े हैं क्योंकि फैसलिक तब कीने दो द सब्सक्राइब क्योंकि यह लोग हमारे बारे में इतना सोच रहा है तो हम भी सोचे को कोई परस्यान ना करे इनको हम क्या है हमें एक दो दिन बाद तो चले जाएंगे तो इनकी सोचके ज्यादा चिल्ला चोटी मत करो ज्यादा